नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर।
झारखंड के इन चार जिलों में पारा 41 डिग्री को किया पार। झारखंड में सबसे ज़्यादा गर्मी इन चार जिले सरायकेला, गोड्डा, पाकुड़ और जमशेदपुर का है। अधिकतम तापमान 40 डिग्री से अधिक हो गया है। बता दें कि सरायकेला का अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव तीन डिग्री सेंटीग्रेड, गोड्डा का अधिकतम तापमान चालीस दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड, पाकुड़ का अधिकतम तापमान चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, वहीं जमशेदपुर का उच्चतम तापमान चालीस दशमलव एक डिग्री सेंटीग्रेड हो गया है। बाल बाल बचे झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, सिर पर तोरण द्वार गिरने से लगी चोट। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन बाल बाल बच गए। खबर है कि रविवार को महागठबंधन के नेताओं के साथ मीटिंग कर रहे थे। इसी दौरान बैठक के बाहर निकलने के दौरान फूलों से सजा तोरण द्वार गिर गया। मीडिया की खबरों को माने तो इस दौरान मुख्यमंत्री को हल्की चोटें आई। घटना के बाद तुरंत सीएम को होटल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों की टीम ने इलाज किया। रामनवमी के मौके पर सोशल मीडिया में फैलाई अफवाह तो होगी जेल। रामनवमी के अवसर पर सोशल मीडिया पर किसी भी तरह की अफवाह फैलाने वालों को जेल भेजा जाएगा। बता दें कि इसको लेकर झारखंड पुलिस ने गाइडलाइन जारी कर दिया है। खबरों की माने तो रामनवमी को ध्यान में रखते हुए सबसे ज़्यादा फोकस सोशल मीडिया पर रहेगा। सभी जिलों में सोशल मीडिया मॉनिटरिंग सेल बनाया गया है। मॉनिटरिंग सेल पूरी तरह से हाईटेक है। गुमला से बड़ी खबर है, यहाँ हथियार के साथ दबोचे गए चार अपराधी। झारखंड के गुमला से बड़ी खबर है, यहाँ गुमला शहर के पौष इलाके पटेल चौक से पुलिस ने चार अपराधियों को तीन देसी कट्टा और बारह गोली के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें कि गुमला शहर के पौष इलाके के पटेल चौक के समीप ये इकट्ठा होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। झारखंड में पहले चरण के लिए चार लोकसभा सीटों के लिए 18 से शुरू होगा नामांकन। झारखंड में पहले चरण में चार लोकसभा सीट सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू सीटों के लिए नामांकन की प्रक्रिया 18 अप्रैल से शुरू होगी और 13 मई को वोट डाले जाएंगे। बता दें कि झारखंड में इस बार लोकसभा की 14 सीटों के लिए चुनाव चार चरण में होंगे। झारखंड की 14 लोकसभा सीटों में एनडीए, इंडी गठबंधन और अन्य दल अब तक 34 प्रत्याशियों की घोषणा कर चुके हैं। कभी भी जारी हो सकता है जैक दसवीं बारहवीं का रिजल्ट। झारखंड शैक्षिक परिषद जल्द ही कक्षा दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जारी कर सकता है। इस वर्ष दोनों कक्षाओं की परीक्षा 6 फरवरी से 26 फरवरी 2024 के बीच हुई थी। बता दें कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की एग्जाम दो पालियों में आयोजित की गई थी।
सीबीएसई विद्यालयों में अब मिलेगा स्नैक्स ब्रेक। विद्यालयों में अब केवल लंच ब्रेक ही नहीं, स्नैक्स ब्रेक भी बच्चों को मिलेगा। सीबीएसई विद्यालयों में कक्षा तीन और छः के लिए ब्रिज कोर्स जारी कर दिया गया है। खबर है कि ब्रिज कोर्स में विशेष यह है कि 45 मिनट के लंच ब्रेक के अलावा दो से तीन पीरियड के बाद 15 मिनट का स्नैक्स ब्रेक भी दिया जाएगा। बता दें कि तीसरी और छठी कक्षा में एनसीईआरटी ने इस पत्र से, जी हाँ, इस सत्र से नई किताबों और नए सिलेबस की शुरुआत की है। नए पाठ्यक्रमों को बच्चों को कैसे पढ़ाया जाएगा, इसे लेकर हर विषय के लिए घंटे और पीरियड तय किए गए हैं। बता दें कि शनिवार को दोनों कक्षाओं में किताबें पढ़ाई नहीं होगी, बल्कि एक्टिविटी कराई जाएगी। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा का फाइनल रिजल्ट इस दिन होगा जारी। यूपीएससी इस सप्ताह सिविल, जहां सिविल सेवा परीक्षा 2023 का रिजल्ट upsc.gov.in पर जारी करने वाला है। रिजल्ट जारी होने के बाद आप टॉपर्स के नाम और उनके स्कोर आधिकारिक वेबसाइट upsc.gov.in पर देख सकते हैं। बता दें कि पिछले दो सालों में शीर्ष पदों पर महिलाओं का दबदबा रहा है, जिसमें इशिता किशोर ने ए I R one हासिल किया है। इसके बाद 2022 के रिजल्ट में गरिमा लोहिया, उमा हरथी एन और स्मृति मिश्रा हैं। इससे एक साल पहले श्रुति शर्मा ने यूपीएससी सीएससी 2021 परीक्षा में अखिल भारतीय रैंक वन हासिल की थी। 2021 के नतीजों में भी सभी शीर्ष तीन स्थान महिलाओं ने हासिल किए थे, जिसमें अंकिता अग्रवाल ने एनआईआर दो हासिल किया था और चंडीगढ़ की गामिनी सिंगला ने रैंक थ्री हासिल की थी। व्हाट्सएप पर जल्द मिल सकती है ये खास सुविधा। व्हाट्सएप के पास काफ़ी बड़ा यूजर बेस उपलब्ध है। मेटा के अधीन आने वाले इस ऐप में समय समय पर अपडेट जारी होते रहते हैं। इसी बीच सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप पर एक नई सुविधा मिलने वाली है। खबर है कि आने वाले कुछ समय में व्हाट्सएप के स्टेटस अपडेट को इंस्टाग्राम पर साझा करने का ऑप्शन दिया जाएगा। कई मीडिया की खबरों को माने तो मेटा इस फीचर पर अभी काम कर रहा है। व्हाट्सएप अपडेट पर नज़र रखने वाली कंपनी के अनुसार मेटा मीडिया शेयरिंग को बेहतर करने के लिए व्हाट्सएप के स्टेटस अपडेट को प्लेटफॉर्म से बाहर यानी इंस्टाग्राम स्टोरी पर साझा करने का फीचर तैयार कर रहा है। खबरों की माने तो व्हाट्सएप स्टेटस अपडेट को सीधे तौर पर इंस्टाग्राम से जोड़ने के लिए कंपनी तैयारी कर रही है।
इस दिन आ सकता है सीबीएसई बोर्ड रिजल्ट, दसवीं बारहवीं के छात्र रहें तैयार। सीबीएसई बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। सीबीएसई ने सभी विद्यालयों को 18 अप्रैल तक कॉपियां चेक करने का आदेश दिया है। सीबीएसई कक्षा 10 और 12 के परिणाम जारी करने की तारीख और समय की घोषणा बेहद जल्द हो सकता है। 10 और 12 के रिजल्ट सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट cbse.gov.in पर देखा जा सकता है। बता दें कि रिजल्ट चेक करने के लिए इनका भी यूज कर सकते हैं, जो है DigiLocker website, DigiLocker mobile app और उमंग ऐप। इस साल सीबीएसई कक्षा दसवीं की परीक्षा 15 फरवरी से 13 मार्च 2024 तक आयोजित की गई थी और सीबीएसई कक्षा बारहवीं की परीक्षा 15 फरवरी से 2 अप्रैल 2024 तक आयोजित की गई थी। दोनों कक्षाओं की परीक्षाएं एक ही पाली में आयोजित की गईं। एक्स ने बैन किए दो लाख से अधिक भारतीय खाते। एलन मस्क के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, जिसे पहले ट्विटर के नाम से भी जाना जाता था, ने पॉलिसी का उल्लंघन करने के कारण एक महीने के अंदर लगभग दो लाख बारह हजार छः सौ सत्ताईस खातों को बैन कर दिया है। पर है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स ने खुलासा किया कि उसने 26 फरवरी से 25 मार्च के बीच भारतीय साइबर स्पेस के भीतर आतंकवाद का प्रचार करने वाले 1235 खातों को भी हटा दिया। 2021 के नए IT नियमों का पालन करते हुए एक्स कॉर्प ने अपनी मंथली रिपोर्ट में इस बात का खुलासा किया है। कुल मिलाकर इस रिपोर्टिंग साइकिल के दौरान प्लेटफॉर्म ने देश भर में दो लाख तेरह हजार आठ सौ बासठ खातों पर बैन लगाया है। एक्स कॉर्प के अनुसार उसे इस समय सीमा के दौरान भारतीय यूजर्स से पंद्रह जी हाँ पाँच हजार एक सौ अंठावन शिकायतें मिली। बीएसएनएल जल्द ही शुरू करने वाला है 5G service. Bharat की सबसे बड़ी सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल की ओर से देश में नए 5G network tower लगाने की खबरें सामने आ रही हैं। खबर है कि बीएसएनएल द्वारा छः से ज़्यादा राज्यों में टावर लगाए जा रहे हैं। यह सभी 5G tower होने वाले कार्यक्रम के अंतर्गत यह निश्चित रूप से भारत में जियो नेटवर्क कंपनी के लिए बड़ा विषय बन रहा है। बीएसएनएल अपने साम्राज्य को बढ़ाते हुए भारत के अलग अलग राज्य में अपने नए टावर लगाकर लोगों को मुफ्त में 5G service प्रदान करने वाला है। बता दें कि इसी के साथ बीएसएनएल 5G tower में आपको अनलिमिटेड इंटरनेट के साथ बेहतरीन सुविधा भी देखने के लिए मिलने वाली है और यह सरकारी टेलीकॉम जल्द ही देश भर में अपनी 5G services को लॉन्च करने वाली है। इसी के साथ यह निजी कंपनियों की सेवाओं को टक्कर देने वाली है। जैसा कि आप सब जानते हैं, इस समय बीएसएनएल के यूजर्स से 3G और 4G का ही उपयोग कर पा रहे हैं।
डीआरडीओ ने तीसरी पीढ़ी की एमपीएटीजीएम मिसाइल का किया सफलतापूर्वक परीक्षण। डीआरडीओ ने पीएफएफआर राजस्थान में man portable anti tank guided missile यानी एमपीएटीजीएम हथियार प्रणाली विकासात्मक का सफलतापूर्वक टेस्टिंग किया है। इस दौरान डीआरडीओ ने मिसाइल और वॉरहेड परफॉर्मेंस सटीक पाई गई। बता दें कि एमपीएटीजीएम या बैन, जी हाँ, या man portable anti tank guided missile भारतीय तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank guided missile, जी हाँ, एटीजीएम है, जो भारत के नाग एटीजीएम से प्राप्त हुई है। वर्ष 2022 से इसे भारतीय रक्षा क्षेत्र में अहम किरदार में वीईएम टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड के साथ साझेदारी में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा डेवलप किया गया है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी DRDO man portable anti tank guided missile के लिए 15 thrust vector control system develop करने की प्रक्रिया से बनाया। यह मिसाइल इंफ्रारेड लाइट को ट्रैक करता है।